नमस्कार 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 सचाई यही है जहां माथ इतनी सस्ती है वो देश कभी आगे नहीं बढ़ेगा सर तकरीवन दस लाग से जादा किसान अपना पेट पानने के लिए गाउं छोड़कर शहर में मजदूरी करने आ जाता है जो हमारे देश की रीड की हटी है वो बिल्डिंगों में चौकी दारी करता है जो किसान हमारा भगवान ने अन अदाता कहलाता है वही मंदिरों के सामने भीक मांगता फिर रहा है बादों पर मज जाईए जमीन पर आ जाईए एक कॉर्परेट पे काम करने वाला हजारों करोन का उधार लेकर विदेश बात गया और वहाँ बैठकर विदेशी शराब पी रहा है सिर्फ पांच या दस हजार उधार लेने वाला किसान जहर पीकर अपनी जमीन पर जान दे रहा है इन कॉर्परेट्स की काली करतूतों की वज़े से हमारी हर्याली जली जा रही है खेट सीचने वाली नदिया फैक्टरी से निकलने वाले गंदे बादी से जरील होती जा रही है ये मल्टी नैशनल कंपनीज की मशीने हमारी खेटी वाली जबीन पर कबजा करके उन्हें खत्ब करती जा रही है पर ये दिखाई नहीं देता पूड़े बिवारी से मर रहे हैं दर नौकरी कैसी भी हो हमारी पहतरी के लिए होनी चाहिए लेकिन हम उन फैक्टरियों के घुलाब बनकर अपनी जिन्दगिया खराब कर रहे हैं याद रखे खेती भी एक उद्योग है और खिसान उद्योगी है अगर हमारे गाउं की समस्याओं को आप लोगों ने नजर अंदास किया तो एक नए एक दिन हर गाउं हमारे गाउं जैसा ही बन जाएगा समल जाएए आप लोग अगर ये मीडिया कोशिश करें तो ये दुनिया हिला के रखते हैं वो ताकत है आप में अगर आपको लगे कि ये सही है तो हमें नयाय दिलाने के लिए हम सब की मदद कीजे